गंटागार और यह हम शाप पर कुछने वाले हैं जाज शबाश वेद ड्रैवर टे गाइज असलाम अलेकूम कैसे हैं आप आप होप आप सभी अच्छे से होंगे बडिया में होंगे तो गाइज आज डे टू है और आज फिर कैमेरे की टेस्टिंग काल कर रहा था और आज फिर से हम मार्किट की और निकल रहे हैं और आज रात को मैंने बाइक नहीं लाई थी साथ तो बाइक जो है मेरी रह गही थी घर में वह सॉरी बाइक रह गही थी शौप पर वाजिद ने ली थी बाइक तो मैं उससे मांग नहीं पाया था मैं खड़ा हूं गंपत पूल वाली साइड इस तरफ है गंपत पूल यह है जमू वाला रास्ता और इस तरफ हमारा घर और यह जारों में थोड़ा आगे की और क्योंके वाजिद जो है उसको मैंने बिलाया है लेकिन आभी वह वेट कर रहा है पता नहीं क्यों इतना लेट कर रहा है तो गाइस वह आ रहा है तो अभी जो है फिर से हम मार्किट की और निकलेंगे और थोड़ा सा प्यारा से भी वह आपको दिखाएंगे तो शाहिद कल या आज शाम को या कल फिर भूनने भी निकलेंगे वह भी हमां आपको दुरूर दिखाएंगे तो आप मुझे चाहे साइसे हैं दिखते हो है अटी से डिखते है जो अटो अटी सहाओ हो गया गए निजा गिलाग एपो पड़िक अपार कर दो आज भुदधा है देखो है चल्मरेट लगाना बहुत जुरूरी है अगा है जाए जाए रहे हैं तरेस्टार वा लाग है से निरवा बिसमिल्लाराहमान गर मुझेज़त हुआ उन लगा की कि मेरे पास था बाएक रात को इसी के पास थी और यह अब ही जो है नाके से भागा रहा है कि बेंके हरमन पहनना के गांना है एक उसी का थे लिड ME geral mensen' नहीं था इसने काफी लेड़ करवाया फिर एक बंदे ने मुझे कोई वाकफ था उसने खुदी मुझे लिफ्ट दे दी अच्छे लोग भी हैं दुनिया में तो आप जो है फाइनली हम निकलते हैं मार्किट की और देखते हैं नागा कहां जैसे हैं कागस तो वैसे मुझे भ कि कोई बात नहीं चलिए चलते हैं तो यहां पर चलिए कोई बात नहीं अज जो है मोसम काफी गर्म है कर दो दिन तो काफी ठट अमोसं भाप ब्रकिषाम को बड़ी थन्ड थे लेकिन अब ही महीं सो रहे कि आज जो है गरण मोसम है यही मेहना है दस दिन के बाद जो है बिल्कुल सर्दी हो जाएगी लेकिन आज भी अगर बारिश पड़ जाए दो दिन बारिश अगर पड़ेगी तो बिल्कुल ठंडा मोसम हो जाएगा आजण लाएगज ने पेटरूल पंप हमने करास किया है शायद कुछ आहस्ता से चल रही है शायद। कुछ तेल खत्म सेर में आसार. आजआ हो यvoorbeeld कुछ दूबस को भी खिजआ होसे उस नहीं रही है। षी पर भी खिज़ हो खता थो, लेकिन ज़िज और यह सामने जो पार उपर पहाड़ी देख रही है न यह है ब्यूली यह सर्द्यू में चार-पांच मेने इसमें कंटिनी वी बर्फ रहती है दूप वाला एरिया है लेकिन जैसे निकलती है फिर से बर्फ पढ़ जाती है इसमें और यह टाप उपर इधर भी बहुत बर्फ पढ़ती है इस बार फिर से हम बर्फ में गूमने वाले हैं लेकिन अगले शनिवार तक हम काफी दूर शाइद शंगलदान के एरिये में गूमने जाएंगे जहां पर तत्ता पानी है ऐसा लग रहा है और आज काफी लेट हो चुके हैं और आज है एक तारीख कि चलो भाई एले बहुए गाड़ी उठा लिए आज शबाश विद ड्रेवर और इस गाड़ी को फाइन होगा भाई वाजिद फिर छोड़ा जाएगा क्यूंकि यह ग्रॉंक्ट पारिकिंग लगाते है ना इसलिए गाड़ी को उठा लिया जाता है फिर इनको दो डाहिजार पर शाहिद फाइन होता है फिर गाड़ी रिलीज होती है और यह हमारा गंटागार और यह हम शाब पर पहुचने वाले हैं और यह फाइली पहुचके यहां खाबर और यहां से थो असा टरन लेके अंदर की और गाड़ी लगा लेते अंदर ही लागो और यह पहुचे के जनाब हम अपने स्टेशन पर इत्मा हिटां के ना आउट आफ पारिक है अरेड़ू वाज़ू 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 आज मारकेट में खास रशनी और यह हमारी दुकान के लिए रस्ता और यह सामने है हबी मॉल और यह हमारी शॉप यह हमारी शॉप यह पूंच रही हम शॉप पर आदाब सर बढ़िया आदाब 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 और फैंशे नान करेंगे गर्मी आज सुबसुबा तो फाइलली गाइज यह पूंच गे हम अपने शॉप पर आदाब स्वागत है आफ सभी भाईयों का हमारी शॉप से स्वागत अज अज क्या है वेलकम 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 करताओं सभी भाईयों का पंध अज सरा पीलेगे ने हुआ इस वापस